मल्टीबैगर स्टॉक्स, एक रुपया के बैंकिंग शेयर बनाया करोड़पति, अब निवेश के लिए ऐसे बनाए स्ट्रेटेजी स्ट्रेटेजी स्टॉक्स। निजी सेक्टर के इस बैंक के शेयर एक साल के निचले स्तर से दो महीने में महज दो फीसदी रिकवर हो सके हैं और अभी भी एक साल के हाई से यह यह इकतालीस फीसदी नीचे है। हालांकि लॉन्ग टर्म में बात करें तो इसके एक रुपए के शेयर ने करोड़पति बना दिया है। अब फिर ब्रोकरेज इसमें बम्पर तेजी के आसार देख रहे हैं। मल्टीबैगर स्टॉक्स निजी सेक्टर के दिग्गज बैंक city Union Bank के शेयरों में पिछले कुछ समय से कमजोरी दिख रही है। इसके शेयर एक साल के निचले स्तर से दो महीने में महज दो फीसदी रिकवर हो सके हैं और अभी भी एक साल के हाई से यह यह इकतालीस फीसदी नीचे हैं। हालांकि लॉन्ग टर्म में बात करें तो City Union Bank के एक रुपए के शेयर ने निवेशकों को करोड़पति बना दिया है। अब आगे की बात करें तो ब्रोकरेज फर्म इसमें बम्पर तेजी के आसार देख रहे हैं। मौजूदा लेवल से यह करीब बत्तीस फीसदी ऊपर चढ़ सकता है। इसके शेयर बीएसई पर एक सौ इक्कीस दशमलव छह शून्य रुपये city union bank share price पर हैं। सोमवार 14 अगस्त को यह पाँच दशमलव सात चार फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। 22 साल में बना दिया करोड़पति City Union Bank के शेयर 12 अक्टूबर 2001 को महज एक दशमलव शून्य आठ रुपये में मिल रहे थे। अब यह एक सौ इक्कीस दशमलव छह शून्य रुपये पर है, यानी कि 22 साल में निवेशकों की पूंजी ग्यारह हजार एक सौ उनसठ फीसदी से अधिक बढ़ गई और नवासी हजार रुपये के निवेश पर ही करोड़पति बन गए। अब पिछले एक साल में शेयरों के चाल की बात करें तो स्थिति काफी कमजोर दिख रही है। पिछले साल 15 दिसंबर 2022 को यह एक साल से ऊंचे स्तर दो सौ चार दशमलव नौ पाँच रुपये पर था। इसके बाद सात महीने में यह बयालीस फीसदी टूटकर 23 जून 2023 को एक साल के निचले स्तर एक सौ उन्नीस दशमलव पाँच शून्य रुपये पर आ गया। हालांकि फिर इसमें खरीदारी का रुझान लौटा तो लेकिन महज दो फीसदी के करीब ही रिकवर हो पाया है। एक साल के हाई से अभी भी यह इकतालीस फीसदी डाउनसाइड है। जून तिमाही में City Union Bank की कमाई अनुमान से भी अधिक रही। हालांकि लोन ग्रोथ आधार पर डेढ़ फीसदी की गिरावट और ग्रॉस एनपीए के शून्य दशमलव पाँच चार फीसदी उछलकर चार दशमलव नौ फीसदी पर पहुंचने और अन्य स्रोतों से आय में गिरावट ने निराश किया है। अब बैंक ने स्पाइस जेट खाते से प्रोविजंस को फिर से अलॉट करके अपने पीसीआर प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो को 50 परसेंट तक सुधारने का रास्ता चुना है, जिससे अब इसे वित्त वर्ष 2024 में बाकी महीनों के लिए क्रेडिट कॉस्ट के मोर्चे पर थोड़ी राहत मिली है। मैनेजमेंट को अब भी भरोसा है कि कोलेंडिंग में बढ़ हुए प्रयासों, डिजिटल शुरुआत और इसके कोर एमएसएमई सेगमेंट के दम पर ओरिजिन लोन ग्रोथ रह सकती है। एनपीए की रिकवरी में तेजी और रिटेन अकाउंट के दम पर रिटर्न रेशियो के भी स्थायी रहने का अनुमान है।
ब्रोकरेज फर्म का मानना है कि मीडियम टर्म में ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर रह सकती है। अब ग्रोथ और high operating expenditure brokerage firm ने इसकी वित्तीय सेहत से जुड़े आंकड़ों के अनुमान में थोड़ा बदलाव किया है, लेकिन खरीदारी की रेटिंग को बरकरार रखा है। इसमें निवेश के लिए target प्राइस एक सौ साठ रुपये है।